जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ऐसे उपाय के बारे में कि जिसके बारे में काफ़ी कमेंट्स आते हैं, काफ़ी लोग परेशान हैं, काफ़ी लोग दुखी हैं, क्योंकि कोई ना कोई व्यक्ति उनके जीवन से चला गया है, दूर चला गया है, उनको छोड़कर चला गया है, उनकी सुध भी नहीं लेता, उनके फ़ोन तक नहीं उठाता। कई घरों में महिलाएं पुरुष को अकेला छोड़कर चली गई हैं। कई ऐसे घर हैं कि जिसमें रहते हैं साथ में, पति पत्नी माँ बेटा कोई भी साथ में रहते हैं, रहते हैं साथ साथ में, लेकिन दिल काफ़ी दूर दूर हैं, एक दूसरे से बात नहीं होती है, बात नहीं मानते हैं। कई घरों में ऐसा है कि कोई जिम्मेदार व्यक्ति पूरे घर को अपने कंधों पर उठाकर चलना चाहता है, पूरा फैमिली का बोझ ढोता है, लेकिन फिर भी घर में क्लेश हो जाते हैं। कोई ना कोई घर का मेंबर इस तरह का होता है जो पूरा माहौल बिगाड़ देता है, कहे में नहीं होता है। तो ऐसे समय में ग्रंथों में भी कहा गया है कि यदि इनके लिए कोई टोने टोटके उपाय कर सकता है व्यक्ति तो उसे करना चाहिए। तो ऐसा ही एक टोटका, एक उपाय आज मैं आपको बताने वाला हूं कि जिससे आप जिस किसी भी व्यक्ति को चाहेंगे उससे अपनी बात मनवा सकते हैं, उसको अपने पास बुलवा सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं, हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में से जुड़े हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्यों के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं, टोने टोटके के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं, व्रत त्यौहार पूजा विधि के बारे में भी समय समय पर जानकारी प्रदान करते रहते हैं। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं एक ऐसा उपाय कि जिसके ज़रिए आप अपने प्रिय पात्र को या अपने घर में कोई ऐसा व्यक्ति है कि जो आपकी बात नहीं मानता है और पूरे परिवार का ढांचा बिगाड़ने में लगा हुआ है, तो अब वह सीधा हो जाएगा, आपकी बात मानने लग जाएगा। आपको करना क्या है, इस उपाय को आप कभी भी कर सकते हैं। रात्रि के समय करने वाला उपाय है, जब आप सोने के लिए जा रहे हैं उस समय आपको इस उपाय को करना है। मैं हमेशा कहता हूँ टोने टोटके जो भी चीज़ है वो गुप्त रीति से करनी है, कोई देखे ना इस तरीके से करनी है, कोई टोके नहीं इस तरह से करना है, निरंतर करना है, रेगुलर करना है और ये परिणाम अवश्य प्रदान करता है। तो जब आप सोने के लिए जा रहे हैं उस समय आपको हाथ पैर धोकर के स्वच्छ होकर के इस क्रिया को करना है। आपको करना क्या है, एक सफ़ेद कागज़ ले लें जिसमें कोई लिट्टी वगैरह ना हो, ऐसा एक सफ़ेद कागज़ ले लें और जिस किसी व्यक्ति पर आप ये क्रिया करना चाहते हो काले पेन से उस व्यक्ति का नाम लिख दें, उस कागज़ के बीचों बीच में उस व्यक्ति का नाम ले लें।
इसके लिए आपको काली मिर्च के 11 दाने चाहिए और एक सफ, एक काला दोरा आपको चाहिए, एक सफ़ेद कागज़ चाहिए और एक काली पेन। काली पेन से नाम लिख दें उसका और 11 काली मिर्च के दाने अपने मुंह में लगा डाल दें। ये दाने आपको चबाने बिल्कुल भी नहीं हैं, आपके मुंह में रखने हैं। करीबन 10-11 मिनट तक सामने वाले व्यक्ति का ध्यान कीजिए। जिस व्यक्ति पर आप इस क्रिया को करना चाहते हैं उस व्यक्ति का आप ध्यान धरें। दक्षिण के तरफ मुख करके बैठ जाएं और उस व्यक्ति का ध्यान धरें जिस व्यक्ति पर आप ये क्रिया करना चाहते हैं। जब आप 10-15 मिनट उसका ध्यान धर लें, उसके बाद में यह जो काली मिर्च के दाने आपके मुंह में थे, इसको आप उसी कागज़ पे जिसमें आपने नाम लिखा है उसमें रख दें। जहां नाम लिखा है वहां पर रख दें और इसका अच्छे से एक पड़िका बना दें और इसको काले दोरे से लपेट कर उस पर गांठ लगा दें। अब ये जो तंत्र है, ये टोटका है, इसको अपने पैर के पास, जैसे आप सोते हैं तो अपने पैर के पास इसको रखें और इसके ऊपर एक तकिया रख दें और उस तकिए पे आप अपने पैर रख करके रात भर सोएं। सवेरे के समय जब अगले दिन सवेरे आप उठते हैं तो सूर्योदय के पूर्व आपको इस दिन उठना है, सूर्योदय के पश्चात नहीं उठना है, सूर्योदय के पूर्व आपको उठना है, सूर्योदय होने के पहले आपको उठना है। और इसको ले लें, ये जो आपने तंत्र किया है इसको ले लें और इसको दक्षिण की दिशा की तरफ आप फिर से मुंह रख करके बैठ जाएं और किसी भी पात्र में इसको आप जला दें। अब इस ये जो राख है इसको कहीं भी आप जैसे घर से बाहर डाल दें या किसी गंदी नाली में डाल दें, लेकिन इसको कर दें। ये इतना प्रभावशाली टोटका है, इतना शक्तिशाली टोटका है कि जो कोई भी व्यक्ति के लिए आप इसको करेंगे वो व्यक्ति सामने चलकर आपके पास आएगा, आपकी बातें मानने लग जाएगा। तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।